Hello everyone and welcome back to my channel Mahi hour. और आज हम बनाने जा रहे हैं काली मसूर की दाल या खड़े मसूर की दाल। इसके लिए मैंने ली है 1 कप काली मसूर की दाल, जिसको भिगोने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और इसके लिए मैंने लिए हैं 3 कप पानी और इसमें धोकर दाल डाल दी है। और अब इसके अंदर जाएंगे मसाले। इसमें सबसे पहले हम डाल रहे हैं कटी हुई अदरक, 1 इंच का टुकड़ा लेके बारीक बारीक अदरक काट ली। 3 से 4 हरी मिर्च जाएंगी इसके अंदर। आधी कटी हुई प्याज जो बारीक बारीक काटनी है। 1.5 चमचा मिर्चें ले ली हैं और हाफ़ टी स्पून हल्दी और 1 टीस्पून salt वो डाल दिया है इसके अंदर। और बस अब इसका लिड लगा के इसमें 5 से 6 सीटियाँ लेनी हैं। और ये देखिए सीटियाँ आ गई हैं और उसी बीच मेरा बिग बास्केट से सामान भी आ गया था, सारी ग्रॉसरी। मैंने एक बार <laughs> इसको भी शूट कर दिया। और अब हम दाल में तड़का देंगे। तो मैंने इसमें 2 टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है, मस्टर्ड ऑयल है ये, सरसों का तेल। इसके अंदर 4 से 5 लहसुन की कलियां काट के डाल दी हैं। 1 टीस्पून इसमें ज़ीरा भी जाएगा और ये तड़का हम दाल में दे देंगे। काली मसूर की दाल में लहसुन का तड़का बहुत अच्छा लगता है। और जब तड़का लग जाए तो उसके बाद हम इसमें सूखा पुदीना डालेंगे, लगभग 1 टीस्पून। इस दाल में खटास बहुत अच्छी लगती है। इसमें निकालने के बाद आप लोग नींबू डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ, मेरे हस्बैंड को थोड़ी सिट्रिक एलर्जी है। और बस अब दाल सर्व करेंगे। ये देखिए दाल कितनी बन, अच्छी बनकर तैयार हुई है। इस दाल को रोटी, पराठा, राइस के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है ये दाल। ये देखिए, और बस हमारी दाल बनकर तैयार है। आप भी इसी तरह से बनाएं, खाएं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Thank you.